हाई गाईज कैसे हो आप सब लोग आई होप आप सब ठीक हो आज में लेकर आई हूँ आपके लिए पपीता की एक ऐसी रेसिपी जो आपको बहुत पसंद आने वाली है हम पपीता को अच्छे से साफ करके काट लेंगे चोटे-चोटे पीसिस में देखें जिस तरह से मैं काट रही हूँ आपको भी ऐसे ही काटने हैं और इसके बीज निकाल लेंगे तब ठीक हमारे पीसिस कट रहें तब ठीक आप में चैनल को सेर सिस्क्राइब। और है करें और कमेंट में मुझे बताना है कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी अब हम इन पीसिस में फॉक्षे छेद कर लेंगे सभी पीसिस को हम एके करकर छेद कर लेंगे उसके बाद हम कडाई लेंगे और उसमें दूद डाल देंगे दूद मैंने एक किलो लिया है अब हम इसमें एड़ करेंगे अपने कटे हुए पपीते को और इसको चलाते रहेंगे इसमें एड़ करेंगे हम इलाइची पाउडर मैंने चार इलाइची लिये इसको पीछ कर इसमें एड़ कर दिया है गब्राना नहीं गाईज ये दूद पपीता डालने के बाद फट जाएगा लेकिन आप गब्राना नहीं अब हम इसको मेडियम फ्लेर पर ऐसे ही पकाते रहेंगे और देखें हमारे दूद बिल्कुल भुन गया और पपीता भी बिल्कुल गल गया है देखें अब हम इसके पीस इस निकाल लेंगे देखें कितने लाजबाब मिठाई बनी हुए है आप एक वार ये रेस्पी जरोर ट्राई करना और मुझे कमेंट में बताना कि आपको ये रेस्पी कैसी लगी टाटा आप बाई बाई